Hello students, our today's topic is phylum Chordata. जो phylum Chordata है उनका एक फंडामेंटल characteristics क्या है? Presence of notochord. और notochord is a dorsal rod like structure mesodermally derived. और इनके characteristics क्या है? जैसे, अ, dorsal hollow notochord और pharyngeal गिल्स जो कि, अ, रेस्पिरेशन में हेल्प करते हैं। अगर सिमेट्री की बात करें इनमें तो बायलेटरल सिमेट्री होती है, ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिज्म होते हैं, true coelomate and possessed organ system level of organization. As you know, these are higher organisms, so they have, uh, evolved system and also possessed post-anal tail and closed circulatory system. Closed circulatory system means they have hearts, they have, um, arteries, veins and other vascular organ also. Here you can see characteristic of Chordata. First of all, this hollow notochord is shown here and notochord. Notochord present under the notochord और above the gill slit. अब बोलोगे आपके ह्यूमंस में तो गिल स्लिट नहीं होते और हम मैमल हैं, chordates हैं, बट देखो एक करेक्टर ये होता है कि मतलब किसी भी लाइफ की स्टेज में उसमें गिल स्लिट, notochord ये सब चीज़ें प्रेजेंट होंगी। और अगर हम इन केस ऑफ ह्यूमंस बात करें तो जो हमारी, अ, एम्ब्रियोनिक स्टेज होती है डिफरेंट डिफरेंट, उनमें ये जो, अ, गिल स्लिट्स, notochord हमारे अंदर प्रेजेंट होती है। बाद में जो notochord होती है ये हमारे, अ, वर्टिब्रल कॉलम से रिप्लेस हो जाती है और ये post-anal पार्ट होता है, टेल होती है कह सकते हैं। टेल भी ह्यूमंस में होती है, वो ओनली एम्ब्रियोनिक स्टेज में ही शोन होती है, बट लेटर डिसअपियर हो जाती है, but in some cases tails मिल भी जाती है। Paired pharyngeal gills, these are bilateral symmetry, circular close circulatory system. और इनके अब हम, अ, comparison between chordate and non chordate. Chordate में notochord प्रेजेंट होता है, नॉन chordate में notochord एब्सेंट होता है। जो chordate का नर्वस सिस्टम होता है वो डोर्सल, होलो और सिंगल होता है। ये ध्यान में रखना है पॉइंट। notochord तो सभी याद रख लेते हैं, बट जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है उनका डोर्सल, होलो और सिंगल होता है, बट नॉन chordates का वेंट्रल, सॉलिड और डबल होता है। फेरेंजियल गिल स्लिट प्रेजेंट होते हैं, परफोरेटेड इनमें एब्सेंट होते हैं। Heart is ventral, heart is dorsal. A post anal tail is present और नॉन chordates में post-anal tail प्रेजेंट नहीं होती। अब जैसे हम ह्यूमन से ही अगर इस चीज़ का अंदाज़ा लगाएं तो हमारा हार्ट क्या कहाँ होता है, आगे वेंट्रल साइड पे, और जो हमारा नर्वस सिस्टम होता है डोर्सल साइड, जैसे स्पाइनल कॉर्ड होता है वो डोर्सल होता है।
अगर हम phylum Chordata के सब फाइलम की अगर बात करें तो इसमें तीन हमारे सब फाइलम हैं, यूरोकॉर्डेटा और जिसे हम ट्यूनिकेटा भी कहते हैं, सेफेलोकॉर्डेटा और वर्टिब्रेटा। वर्टिब्रेट, वर्टिब्रेटा में ओनली वर्टिब्रेट एनिमल्स आते हैं, जिनमें क्या होता है, notochord बाद में वर्टिब्रल कॉलम का, अ, रूप लेती है। और यूरोकॉर्डेटा और सेफेलोकॉर्डेटा की अगर बात करें तो इनको हम प्रोकॉर्डेट्स भी कहते हैं। And they are exclusively marine, only marine form में रहते हैं ये, फिशेज लाइक ऑर्गेनिजम्स होते हैं, मैराइन फॉर्म में पाए जाते हैं। Urochordata notochord is present only larval tail. देखो यहाँ पे थ्रू आउट द जो लाइफ स्पेन है उसमें notochord प्रेजेंट नहीं होती, but present only in larval tail. While in Cephalochordata में ये हेड टू टेल एक्सटेंड करती है और persist throughout their life, भी उनकी पूरी लाइफ में एग्जिस्ट करती है। ये यहाँ पे एक एस्कीडिया का डायग्राम दिया है, इसको याद रखना। यूरोकॉर्डेट्स के एग्जाम्पल एस्कीडिया, सेल्पा, डोलियोलम और सेफेलोकॉर्डेट के एग्जाम्पल ब्रैंकियोस्टोमा, अ, जिसे हम एम्फियोक्सिस और लेंसलेट भी जो इसमें आती हैं। The member of sub phylum Vertebrata are possess notochord during embryonic stage. Only embryonic period में इनके पास notochord प्रेजेंट होती है, बाद में वो वर्टिब्रल कॉलम से रिप्लेस हो जाती है। Thus all vertebrate are chordate but all chordate are not vertebrate. इस लाइन को भी आपने ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना है, क्योंकि जो जितने भी वर्टिब्रेट होते हैं वो सब chordate हैं, बट सब chordate वर्टिब्रेट नहीं होते। अगर और हम करेक्टर्स की बात करें तो इनमें, अ, जो टू, थ्री और फोर चैम्बर हार्ट होता है, किडनी होती है एक्सक्रीशन और ऑस्मोरेगुलेशन के लिए, और पेयर अपेंडेजेस होती हैं, वो लिम्स भी हो सकती हैं और फिन्स भी हो सकती हैं। जैसे फिशेज के केस में फिन्स होते हैं और ह्यूमंस के केस में या अदर एनिमल्स के केस में लिम्स होती हैं। Here you can see sub phylum of Vertebrata and further division. Okay, सबसे पहले हम वर्टिब्रेटा को दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, लेक ऑफ जाज जिनमें दांत और जॉज नहीं होती, और दूसरे जो, जो बियर करते हैं। जो लेक ऑफ जाज जिनमें होती है उन्हें हम एगनेथा कहते हैं, और जिनमें जॉज पाई जाती हैं उन्होंने हमें ग्नेथोस्टोमा कहते हैं, स्टोमेटा, अ, या फिर ग्नेथोस्टोमा जो भी है कहते हैं। अब एगनेथा में कौन से कौन से एनिमल्स हैं जिनमें जो नहीं होती, इन्हें हम साइक्लोस्टोमेटा कहते हैं। इनकी जो क्लास है लेक ऑफ जाज जिनमें जॉज नहीं होती, इनकी जो क्लास है वो साइक्लोस्टोमेटा है। ग्नेथोस्टोमा की एक सुपर क्लासेस है जैसे, अ, पाइसिस एंड टेट्रापोडा। पाइसिस में मेनली जो बियर्स फिन जिनमें फिन्स होते हैं, जो मेनली फिशेज आती हैं, और टेट्रापोडा में जिनमें लिम्स पाई जाती हैं जैसे amphibian, reptile, Aves, mammals and core, और पाइसिस में कॉन्ड्रियोथिकस और ओस्टियोथिकस। और अब हम वर्टिब्रेटा की जो क्लासेज होती हैं सब क्लासेज, उनको डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहला है साइक्लोस्टोमेटा, जो कि बिना जोज वाले ऑर्गेनिज्म हुए। ऑल मेंबर्स और Cyclostomata are ectocarpus on some fishes. ये कुछ फिशेज होती हैं लार्ज फिशेज, उनके ऊपर एज ए पैरासाइट रहते हैं। Elongated body with six to fifteen pair of gill slit. Gill slit होते हैं रेस्पिरेशन के लिए, बट उनका कवर नहीं होता। साइक्लोमेस्टा है, साइक्लोस्टोमा है, सकिंग एंड सर्कुलर, जो उनका माउथ होता है वो सर्कुलर होता है और सकिंग शेप में होता है, विदाउट जॉज होता है।
स्केल्स इनकी बॉडी पे नहीं पाए जाते, फिन्स भी नहीं पाए जाते, सॉरी पेयर्ड फिन्स नहीं पाए जाते। वैसे तो फिन्स पाए जा सकते हैं, पेयर्ड नहीं होते, मतलब ये एक साइड है तो दूसरी साइड इसी टाइप का नहीं है, इसलिए इन्होंने ये अनपेयर्ड, अ, फिन्स यहाँ पे पाए जाते हैं। क्रेनियम और जो वर्टिब्रल कॉलम होता है वो कार्टिलेजनस होता है, बोन्स का नहीं बना होता, कार्टिलेज का बना होता है। circulatory system close type होता है। Cyclostomata marine but migrate for the spawning, ये स्पॉनिंग के लिए to fresh water, marine water से फ्रेश वाटर में, अ, रिप्रोडक्शन के लिए जाते हैं या एग लेज के लिए जाते हैं। और जब इनकी ये प्रोसेस पूरी हो जाती है तो due to failure of osmoregulation they die and जो इनका लार्वा होता है वो दोबारा से ओशियन में आ जाता है। अब इस तरह की जो ये, अ, मूवमेंट होती है इनमें from ocean to fresh water, sea water to fresh water, ये एनाड्रोमस हम इसको माइग्रेशन बोलते हैं। और कैटाड्रोमस वो होती है जिसमें फ्रेश वाटर से सी वाटर में जो ऑर्गेनिज्म है वो जाता है। एग्जाम्पल्स की बात करें, पेटारोमाइजोन जिसे हम लैम्प्रे कहते हैं, ये यहाँ पे शो की गई है। मिक्सिन या हैगफिश जिसे हम कहते हैं। And next class is Chondrichthyes. ये भी मोस्टली मैराइन एनिमल होते हैं। Streamline body, have cartilaginous endoskeleton and mouth is ventral, notochord is persist throughout life, notochord इनमें पूरी लाइफ रहती है। Gill slit separate without operculum, जो गिल स्लिट है सेपरेट होते हैं बट उनमें ओपरकुलम नहीं होता, कवर उनका नहीं होता। स्किन टफ होती है, प्लेकोइड स्केल्स इनमें पाए जाते हैं। टिथ भी इनके जो होते हैं वो मॉडिफाइड प्लेकोइड स्केल्स होते हैं, जैसे बॉडी पे देखा होगा आपने स्केल्स होते हैं ऐसे बैकवर्ड डायरेक्शन में इनके, अ, जो प्लेकोइड स्केल टिथ हैं मॉडिफाइड होते हैं। जॉ इनकी बहुत ही पावरफुल होती है, इसलिए ये प्रीडेशियस एनिमल हैं जो दूसरों, दूसरे स्मॉल फिशेज का शिकार करते हैं। Due to absence of air bladder, अब इनमें एयर ब्लैडर नहीं होता जिसके कारण इन्हें कंटिन्यूसली स्विम करना पड़ता है, वाटर में कंटिन्यूसली स्विम करना पड़ता है, वरना तो ये फिर नीचे बॉटम पे चले जाते हैं। ये दो यहाँ पे एग्जाम्पल दिए गए हैं, जैसे स्क्लीडोन जिसे हम डॉग फिश कहते हैं और, अ, प्रिस्टिस जिसे हम सॉ फिश कहते हैं, जिनका जो ये आगे वाला जो हिस्सा होता है माउथ वाला लाइक ए सॉ होता है, आरे की तरह होता है सॉ फिश, इसलिए हम इसे कहते हैं। टू चैम्बर्ड इनमें हार्ट होता है, one auricle and one ventricle. Other example हैं, some of these are electric organ होता है इनके पास, जैसे torpedo, poisoning sting, trygon. Poikilothermal animal होते हैं और द लेक मतलब पोइकिलोथर्मल मतलब cold blooded, they unable to regulate their internal body temperature by own self. The lack of capacity to regulate their body temperature. Okay, sexes are separate, sexes separate होते हैं। मेल्स के पास एक पेल्विक फिन होता है जो कि कैलिपर्स बियर करता है, जो कि इंटरनल फर्टिलाइजेशन में और विविपेरसी ऑर्गेनिज्म है। एग्जाम्पल्स की बात करें, स्क्लीडोन, डॉग फिश, प्रिस्टिस, सॉफिश, कार्कारागोन जिसे हम ग्रेट वाइट शार्क कहते हैं, और शार्क का नाम सुनते ही तो आपको प्रीडेटर वाली फीलिंग आई गई होगी, एंड ट्राइगन स्टिंग रे।
Our next class is Osteichthyes. These are marine, fresh water, both kind, and bony fish. Bony जो इनका जो एंडोस्केलेटन होता है वो बोन्स से बना होता है। माउथ मोस्टली टर्मिनल होता है। फोर पेयर में इनके गिल स्लिट होते हैं and covered with operculum on each other. Okay, skin में वह पहले प्लेकोइड प्लेक्स वो प्लेकोइड स्केल्स थे, अब यहाँ पे क्लिकोइड स्केल्स होते हैं और एयर ब्लैडर इनमें प्रेजेंट होता है जो कि इनको बॉडी को बाउंसी प्रोवाइड करता है। हार्ट टू चैम्बर हार्ट होता है एज you know fishes में, वन ओरिकल वन वेंट्रिकल। और कोल्ड ब्लडेड ये एनिमल्स हैं। Fertilization, external fertilization and mostly oviparous and direct development. इनमें कोई भी मेटामेरिक फॉर्म नहीं होती, डायरेक्ट डेवलपमेंट होती है। एंड नेक्स्ट ये इनके एग्जाम्पल दिए गए हैं, जैसे एक्सोकोइटस जिसे हम फ्लाइंग Fish कहते हैं, hippocampus sea fish, sorry sea horse, ये हिप्पोकैम्पस दिया गया है यहाँ पे। कैटला, रोहू, फ्रेश वाटर Fish की अब बात करें, लेबियो, लेबियो मीन्स रोहू, कैटला, कलकैरिस मगर, एक्वेरियम Fish हैं जो बेटा फाइटिंग Fish जिसे हम कहते हैं, टेरोफाइलम एंजल Fish जिसे हम कहते हैं। ये examples and which one is fresh water, which one is marine form, सभी याद रखने हैं। एग्जाम्पल में दिया मिलेगा which of the following is a marine fish. Okay, and these are so confusing. और फिशेज पर एक और क्वेश्चन बन सकता है ऐसे, which of the following is false fishes. जैसे आपने फाइलम सिलिटेटा में देखा है जेली Fish, अगर एग्जाम्स में जेली Fish लिखा आ जाए तो वो फॉल्स Fish है। जेली Fish हम ओरिलिया को कहते हैं जो कि फाइलम सिलेंटेटा में पाया जाता है। सिल्वर Fish, ये सिल्वर Fish जो होता है ये फॉल्स Fish है क्योंकि ये एक्चुअल में Fish नहीं है, ये अर्थ्रोपोडा जो हमारा फाइलम है उसका एग्जाम्पल है। क्रेफिश, क्रेफिश भी अर्थ्रोपोडा में है। कटल Fish, ये भी जिसे हम सेपिया भी कहते हैं जो कि मोलस्का फाइलम का एग्जाम्पल है। Devil fish, octopus, Mollusca. Star fish, echinoderm में स्टार Fish आती है। इनके सभी एग्जाम्पल को हमने याद रखना है और इन फॉल्स स्पीसीज को भी याद रखना है, ये कई बार पूछी जा चुकी हैं। जल्दी जल्दी एक बार इन क्लास एम्फीबियन को भी कर लेते हैं। एम्फीबियंस क्या होते हैं? ड्यूल लाइफ, जो कि टेरेस्ट्रियल हैबिटेट में भी रह सकते हैं, एक्वेटिक में भी रह सकते हैं। हेड ट्रंक, इनकी बॉडी होती है डिवाइड होती है हेड और ट्रंक्स में। टेल में भी प्रेजेंट होती है इन सम केसेस। जो स्किन होती है मॉइस्ट होती है विदाउट स्केल्स एंड आईलिड इनमें प्रेजेंट होती है। टिम्पेनम जो होती है वो ईयर को रिप्रेजेंट करती है। एलिमेंट्री कनाल, यूरिनरी ब्लैडर, इनकी एक कॉमन ओपनिंग होती है जिसे हम क्लोइका कहते हैं। As you can see in frog and salamander, in both have the cloaca. A common passage of, uh, food waste and, uh, urinary and reproductive, all kind of waste, uh, came out through cloaca. And also reproduction के लिए भी ये यूज़ करते हैं। रेस्पिरेशन के लिए ये जो एम्फीबियंस होते हैं गिल्स, लंग्स, स्किन से भी रेस्पायर करते हैं।
और थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है, टू ओरिकल्स होते हैं, one ventricle, and these are also cold blooded, unable to regulate their internal body temperature. Sexes are separated. Fertilization is external fertilization and oviparous and development is direct or indirect, both kind of development can be seen. And examples की हम अगर बात करें, बुफो जिसे हम टोड कहते हैं, rana, frog, hyla, tree frog, Salamandra, salamander and Isthmophis जिसे हम लिम्बलेस एम्फीबियन भी कहते हैं। Our next class is reptiles and the name of this class is refer because of creeping, crawling mode of locomotion, locomotion जो इनका लोकोमोशन का मोड है उसी के कारण इन्हें हम, ए, रेप्टाइल्स कहते हैं। मोस्टली टेरेस्ट्रियल हैबिटेट में पाए जाते हैं। जो इनकी स्किन होती है वो ड्राई और कन्फाइंड स्किन होती है। स्केल्स प्रेजेंट होते हैं and they do not have external ear. External ear opening नहीं होती, only tympanum represent the external ear. Limbs, uh, when present there is two pair and usually three chambered in heart होता है और एक, एक एक्सेप्शन है जैसे क्रोकोडाइल में फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है। These are poikilothermal and scales as skin cast. ये स्किन जो कास्ट होती है इनकी वो भी, अ, ये रिलीज करते हैं बॉडी से। Sexes, uh, are separate and fertilization is internal. They are oviparous, egg laying animals होते हैं। Development is direct. Examples की हम बात करें, चिलियोन, टेस्टूडो, टोर्टोइज जिसे हम कहते हैं, chameleon, tree lizard, Calotes garden lizard, crocodile, alligator, Hemidactylus wall lizard जिसे हम कहते हैं, पॉइजनस स्नेक जैसे नाजा या कोबरा जो पॉइजनस होता है, और बांगरोज, कैरियत स्नेक होता है, अ, और विप्रा। यहाँ पे कुछ फोटो दिखाई गई हैं जैसे ये chameleon, crocodile, chelone and Naja. And our next class is Aves, जिसमें मोस्टली बर्ड्स आते हैं। और बर्ड्स में क्या होते हैं, फेदर्स प्रेजेंट होते हैं। Mostly they can fly except flightless bird like ostrich. Beak, wings present होते हैं। Hind limbs generally have scales, जो इनके पंजे होते हैं बर्ड्स के, उनके ऊपर आपने देखा होगा रफ रफ से स्केल्स पाए जाते हैं जो कि वॉकिंग, स्विमिंग और क्लैस्पिंग में, अ, हेल्प करते हैं। स्किन ड्राई होती है without oil gland. Oil gland पूरी स्किन पे नहीं होते, बट टेल्स के बेस पे, टेल्स के नीचे थोड़े ऑयल ग्लैंड्स पाए जाते हैं। And endoskeleton fully ossified bone, जो इनकी बोन्स होती हैं वो बहुत हल्की होती हैं और लॉन्ग होलो बोन्स होती हैं जिनमें एयर कैविटीज़ प्रेजेंट होती है, सो ये इजीली उड़ सकते हैं, बहुत ही हल्के होते हैं। And air cavities called pneumatic bones, इनकी जो बोन्स होती है वो न्यूमेटिक बोन्स होती हैं। डाइजेस्टिव ट्रैक की बात करें, इनमें कुछ एडिशनल चैम्बर्स होते हैं जैसे क्रॉप एंड गिजर्ड, जो कि जिन्हें कीड़े मकोड़े जो भी कुछ खाते हैं उसको क्रश करने के लिए होते हैं। Heart is four chambered and homeothermous, they can regulate their body temperature.
Able to maintain constant body temperature. Respiration इनमें कैसे होता है? Respiration with the help of lungs and air cavity present in lungs for the respiratory supplement. Sexes are separate, fertilization is internal and oviparous. Mostly they lays egg and development is direct. Examples: Corvus crow, Columbia pigeon and parrot, ostrich, peacock, pigeon and vulture. इनके आपने जो साइंटिफिक नेम है और सिंपल नेम है वो दोनों याद रखने हैं और ऊपर इनके डायग्राम दिखाए गए हैं। Next class is Mammalia. Mammalia इनके एक डिफाइनिंग फीचर ये है कि इनमें मिल्क प्रोड्यूसिंग ग्लैंड या मेमरी ग्लैंड होते हैं जो कि अपने चाइल्ड को नरिशमेंट प्रोवाइड करते हैं। They can run, climb, burrow, different different type of even mammals like bat can fly. Okay, and these are homeothermous, they can regulate their body temperature and presence of hair on body, and pinna present होता है, डिफरेंट टाइप ऑफ टीथ होते हैं, जॉज होती हैं, फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है, रेस्पिरेशन लंग्स से separation, sexes are separated and fertilization is internal. अगर इनके हम एग्जांपल्स की बात करें, जैसे कुछ ओविपेरस होते हैं, जैसे ओरिंथोराइनस जिसे हम प्लेटिपस भी कहते हैं, ये एग ले करने वाला ऑर्गेनिज्म है। और, और बाकी के जितने हैं विविपेरस हैं, जैसे मैक्रोपस जिसे हम कैंगारू कहते हैं, प्टेरिपस जिसे फ्लाइंग फॉक्स कहते हैं, camel, macaque monkey, Rattus rat, Canis dog, Felis cat, Elephas elephant, Equus horse and other like dolphin, Balaenoptera, blue whales, these are also mammals. अब जो हमने पीछे जितने भी इनके कैरेक्टरिस्टिक फंडामेंटल फीचर पढ़े हैं वो यहाँ पे एक एज ए टेबल फॉर्म में सभी दिए गए हैं, इनको एक बार ध्यान से पढ़ लेना। थैंक यू। आज की क्लास यही और होती है।